दोस्तो यह है Redmi Note 11 T5G, Note 10 T5G का सक्सेसर, फैनली इंडिया में लांच हो चुका है, 664GB इसका बेस वेरियंट है, बट क्या एक्चॉली में यह सक्सेसर है, सब कुछ जानेंगे दोस्तो, लेकिन उसके पहले अगर आप हमारे चानल पर पहली बार आये हो तो चानल को सब्सक्राइब कर दीजे, और साथी बेल आइकान को प्रेस कर दीजे, ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफियेशन आपको मिल सके, सबसे पहले लुक और डिजैन की बात करें दोस्तो, पीछे की पॉली कॉर्बनेट पैनल मिलता है, देखने में फोन काफी अच्छा दिखता है, इसका वेट 195 ग्राम और 8.8 mm तिकनेस के साथ आता है, वैसे डिस्प्ले की बात करें दोस्तो, 6.6 इंच की FHD प्लेश डिस्प्लेश डिस्प्लेश है, IPS LCD डिस्प्लेश, अगर आप Note 10T में देखोगे तो, AMOLED स्क्रीन मिलता है, मगर इसके अंदर नहीं है, लेकिन बड़ी स्क्रीन है, साथ में 90Hz रिफ्रेस्ट रेट आता है, मेरे हिसाब से AMOLED स्क्रीन होना चाहिए था, अब बात करते हैं पर्फामेंस की, दोस्तो, ये MediaTek Diamond City 810 प्रोसेसर के साथ आता है, जो कि 5G है, और बहुत ही पाउरफुल चिपसेट है, वैसे दोस्तो, ये 6NM पर बेस है, अगर स्टोरेज टाइप की बात करूं तो, UFS 2.2 और LPDDR4X RAM सपोर्ट मिलता है, बैटरी लाइफ की बात करें दोस्तो, इसमें 5000 इमिज की बैटरी है, विद 33 वाट का फार्ट चारजिंग पर बेस है, फैनली कैमराज की बात करें दोस्तो, पीछे की तरफ डूल कैमरा सेट अप है, जिसमें 50 मेगा फिकसल का प्राइमरी कैमरा और 8 मेगा फिकसल का अल्टर वैड एंगिल, साथी सिल्फी के लिए, सेंटर पंच हॉल में 16 मेगा फिकसल का सेंसर मिलता है, दोस्तों वाईसे ये स्मार्टफोन आपको 7 डिसेंबर से सेल में देखने को मिलेगा दोस्तो ओवराल मैं कहूं तो इस प्राइज रेंज में काफ़े अच्छे स्पेशिफिकेशन देखने को मिल रहे दोस्तो मेरे हिसाब से वैल उफर मनी है लेकिन एमिलेट स्क्रीन हर मैक्रो सेंसर होने से काफ़ी अच्छा होना था दोस्तो तो ये थे Redmi Note 11T स्मार्टफोन के स्पेशिफिकेशन आपको कह कहना है दोस्तो इस स्मार्टफोन के बारे में मुझे कामेंट बाक्स में जरूर बताना चलो इस वीडियो में इतना ही मिलते है अगली वीडियो में जैहिन दोस्तो